हेलो गाइस, हम लोग देख रहे हैं भारत के उपराष्ट्रपति के प्रमुख एमसीक्यू। तो हमारे एग्जाम की दृष्टि से जो एमसीक्यू इंपॉर्टेंट होंगे उन सब की हम लोग चर्चा करते हैं। ठीक है, टॉपिक पे आते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है भारत के उपराष्ट्रपति, देखिए सबसे प्रमुख जो पद होता है उपराष्ट्रपति का होता है, उसके बाद फिर उपराष्ट्रपति का होता है। उपराष्ट्रपति के पद की कोई वैल्यू नहीं है, ये सिर्फ इसलिए बनाया गया है ताकि राष्ट्रपति का पद कभी खाली न रहे। अगर राष्ट्रपति नहीं होता किसी समय पर तो उपराष्ट्रपति उसका पूरा काम संभालेगा। हाँ, तो आगे आते हैं, कहता है भारत के उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान किस अनुच्छेद में निहित है? तो अनुच्छेद तिरसठ में उपराष्ट्रपति का पद निहित है। आगे कहता है उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए क्या आयु सीमा होनी चाहिए? तो राष्ट्रपति के लिए भी पैंतीस वर्ष थी और उपराष्ट्रपति के लिए भी पैंतीस वर्ष है। कहता है भारत के प्रथम प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ये भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे। उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए संसद के किस सदन के सदस्य की अर्हता होनी चाहिए? यानी अर्हताएं क्या होनी चाहिए? कम से कम वो राज्यसभा का सदस्य चुने जाने योग्य हो तो उसे हम राष्ट्र उपराष्ट्रपति बना सकते हैं। आगे कहता है उपराष्ट्रपति के रूप में दो बार पद किसने धारण किया है? तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने दो बार पद धारण किया है। कहता है उपराष्ट्रपति के निर्वाचन का संबंध या उपबंध किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद छाछठ में निहित है। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के समय कौन मतदान करता है? तो उपराष्ट्रपति निर्वाचन में संसद के दोनों सदन के सभी सदस्य मतदान करते हैं। इसमें नियुक्त किए गए हों वो भी करते हैं या चुन के आए हों वो भी करते हैं। ठीक है, और जबकि राष्ट्रपति के चुनाव में दोनों सदन के और विधानसभा के सदस्य जो मतदान करते हैं, लेकिन सिर्फ वो जो चुने गए हैं, ना कि नियुक्त किए गए हैं, ठीक है, उनको नहीं। मनोनीत किए गए सदस्य एक भाग नहीं लेते हैं राष्ट्रपति में, जबकि उपराष्ट्रपति में सभी प्रकार के सदस्य भाग लेते हैं। निर्विरोध उपराष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। कहता उपराष्ट्रपति पद के अभ्यर्थी के प्रस्ताव के लिए मतदाता कितने होने चाहिए? तो उपराष्ट्रपति के लिए मतदाता जो होने चाहिए प्रस्तावक में वो बीस बीस होने चाहिए। उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को कितना मतदान समर्थन होना चाहिए? तो बीस मतदाताओं का मतदाताओं का ये वही क्वेश्चन है, बस घुमा के पूछा है। कहता उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवादों का निर्णय उच्चतम न्यायालय द्वारा किए जाने का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद इकहत्तर में, लेकिन ये क्वेश्चन नहीं आता है। ठीक है, ये क्वेश्चन नहीं आता है। कहता है उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो पाँच वर्ष का होता है। जबकि देखिए उपराष्ट्रपति जो होता है ये राज्यसभा का सभापति होता है, जबकि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है, लेकिन इसका कार्यकाल जो होता है पाँच वर्ष का होता है। कहता है उपराष्ट्रपति कब तक अपने पद पर बना रहता है? अपने उत्तराधिकारी के पद तक, जब तक कोई उत्तराधिकारी पद धारण न कर ले तब तक अपने पद पर बना रहता है।
कहता है उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाए जाने का संकल्प किस सभा में लाया जा सकता है? तो सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा में ही प्रस्ताव ला सकते हैं। जैसे हम राष्ट्रपति को हटाने के लिए लोकसभा और, और लोकसभा और राज्यसभा में प्रस्ताव पारित कर सकते थे, तो ये राज्यसभा से ही प्रारंभ होगा, ठीक है, राज्यसभा में ही प्रस्ताव पारित करेंगे। उपराष्ट्रपति को पद से हटाए जाने का संकल्प राज्यसभा में पेश किए जाने के पूर्व इसकी सूचना उसे कितने दिन पूर्व दी जानी चाहिए? तो चौदह दिन पहले दी जानी चाहिए। आगे कहता है राज्यसभा द्वारा पारित उक्त संकल्प को स्वीकृति किसके द्वारा दी जानी चाहिए? तो जब राज्यसभा कोई संकल्प पारित करती है तो उसे लोकसभा द्वारा पारित किया जाना चाहिए, ठीक है। आगे कहता है उपराष्ट्रपति को शपथ कौन ग्रहण करवाता है? तो कौन करवाता है? उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति ग्रहण करवाता है शपथ, ठीक है, या उसके द्वारा कोई प्राधिकृत अन्य व्यक्ति करवाता है, वैसे राष्ट्रपति ही करवाता है। कहता है उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र कैसे देता है? तो उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र कैसे देता है? राष्ट्रपति को, और राष्ट्रपति देता है उपराष्ट्रपति को, ठीक है, दोनों एक दूसरे को देते हैं। आगे कहता है उपराष्ट्रपति को हटाए जाने का संकल्प सर्वप्रथम राज्यसभा में पास होना चाहिए, इसके लिए राज्यसभा का आवश्यक बहुमत कितना होना चाहिए? तो दो तिहाई बहुमत होना चाहिए। कहता है उपराष्ट्रपति के पद की शपथ का उपबंध किस अनुच्छेद में निहित है? तो उपराष्ट्रपति जो पद का शपथ है वो कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 69 में है। हमने बताया था कि अनुसूची जो दो है, सॉरी जो तीन है, उसमें राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद की शपथ नहीं है, उसमें अन्य मंत्रियों की है और राष्ट्रपति की आपकी अलग से है और उपराष्ट्रपति की भी अलग से है, ठीक है, तो अनुसूची तीन में नहीं है। आगे कहता है उपराष्ट्रपति के पद त्याग या आकस्मिक रिक्ति के कारण हुए निर्वाचन में चुने गए उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितना वर्ष का होता है? जैसे मान लीजिए कोई राष्ट्रपति है, उसका कार्यकाल पाँच वर्ष का है, अब मान लीजिए वो चार साल तक रह पाया, फिर कोई दिक्कत हो गई तो उसने छोड़ दिया, तो अगला जो राष्ट्रपति चुना जाएगा तो वो तो उस वर्ष से पाँच वर्ष तक ही रहेगा, ठीक है, एक वर्ष इसमें जुड़ जाएगा, कार्यकाल उतना ही रहेगा पाँच वर्ष का ही, लेकिन उसी के आगे बढ़ेगा, ठीक है। आगे कहता है उपराष्ट्रपति के पद की आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्धारित व्यक्ति के कार्यभार का उपबंध किस अनुच्छेद में 68 में है, लेकिन ये ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछता है, ठीक है। आगे कहता है उपराष्ट्रपति को पद से हटाए जाने के संबंध में राज्यसभा के पास संकल्प को पास करने के लिए लोकसभा से किस प्रकार का बहुमत चाहिए? तो लोकसभा से साधारण बहुमत में पास होना चाहिए, ठीक है। उपराष्ट्रपति किस रूप में पद ग्रहण करता है? तो ये राज्यसभा के सभापति के रूप में पद ग्रहण करता है। राष्ट्रपति द्वारा दिए गए त्याग पत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसे देता है? तो ये लोकसभा अध्यक्ष को देता है। जैसे मान लीजिए राष्ट्रपति ने त्याग पत्र दिया तो उपराष्ट्रपति को देता है। अब उपराष्ट्रपति का कर्तव्य ये होता है कि वही त्याग पत्र लोकसभा अध्यक्ष को दे दे, ठीक है, ताकि ये सूचना हो जाए कि लोकसभा लोग ताकि ये सूचना हो जाए कि राष्ट्रपति का चुनाव अब करवाया जाए। अगला क्वेश्चन कहता है उपराष्ट्रपति को वेतन के रूप में दिया जाता है, यानी जो उपराष्ट्रपति को जो वेतन मिलता है उसे उपराष्ट्रपति का वेतन नहीं मिलता है, उसे राज्यसभा के सभापति के रूप में वेतन मिलता है, ठीक है, ना कि उपराष्ट्रपति के रूप में, ठीक है। उपराष्ट्रपति का वेतन वही चार चार लाख के आसपास होता है और राष्ट्रपति का होता है पाँच लाख।
कहता है उपराष्ट्रपति का कार्यकारी राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने का प्रावधान किस अनुच्छेद में नहीं थे? तो उपराष्ट्रपति का कार्यकारी राष्ट्रपति के रूप में करने का प्रावधान जो अनुच्छेद 65 में निहित है। तो इस वीडियो में इतना ही। हमने जो उपराष्ट्रपति संबंधित एमसीक्यू थे वो हमने लगभग पूरे कर लिए हैं, मतलब यहाँ से क्वेश्चन पुटअप होने के चांसेस बने रहते हैं। तो इस वीडियो में मिलता ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, tata, bye bye.